हेलो दोस्तों, तो आपका स्वागत है AD Jharkhand classes में। और आज का क्लास है jssc CGL के लिए या फिर और फिर jpsc के लिए टेस्ट सीरीज 8 जो नागपुरी साहित्य और साहित्यकार से है। इससे 2 से 3 प्रश्न आते ही हैं, सो वीडियो को जरूर देखिएगा। और चैप्टर है नागपुरी खण्ड काव्य, महाकाव्य और कविता साहित्य, ठीक है। इनके अभी लेखक और जो बुक है वो अभी हम लोग देखकर याद करने वाले हैं, ठीक है। ये टेस्ट सीरीज आपको टोटल टेस्ट सीरीज देखने के बाद एक भी प्रश्न नागपुरी का नहीं छूटने वाला है, 95 से एबव करने वाले हैं, ठीक है। तो चलिए हम लोग क्लास को स्टार्ट करते हैं। तो देखिए महाकाव्य, ठीक है, रामायणी सीतायनी, है ना, ये, ये क्या है? महाकाव्य है। महाकाव्य के बारे में हम लोग पढ़ते हैं। महाकाव्य क्या है? तो ये रामायणी सीतायनी, रामायणी महाकाव्य का नाम है रामायणी और सीतायन, ठीक है, रामायण, रामायणी सीतायन, है ना। तो इसके लेखक कौन है भाई? तो पंडित मृत्युंजय नाथ शर्मा। कौन है? पंडित मृत्युंजय नाथ शर्मा, ठीक ना। नेक्स्ट चलते हैं, बस दो ही महाकाव्य है नागपुरी में। और दूसरा जो महाकाव्य है अविनाशी घासी, कौन सा है? अविनाशी घासी। ये किसके द्वारा लिखा गया है? तो ये जो लिखा गया है कृष्ण प्रसाद साहू कलाधार के द्वारा लिखा गया है। किनके द्वारा? कृष्ण प्रसाद, कृष्ण प्रसाद साहू कलाधार, ठीक है, ये नोट रखेंगे। नेक्स्ट चलते हैं खंड काव्य की ओर। यहाँ से आपका खंड काव्य जो साहित्य और साहित्यकार में पढ़ना ही है, यहाँ से 2 से 3 क्वेश्चंस आते ही हैं, ठीक है, इसलिए आपको टोटल टेस्ट सीरीज देखना है। तो खंड काव्य की ओर चलते हैं हम लोग। ये एक लंका कांड, प्रथम जो खंड काव्य है आपसे ये पूछ देता है कि लंका कांड जो है क्या है, तो यह एक खंड काव्य है। तो ये किसके द्वारा लिखा गया है? तो ये जो लिखा गया है आपका हो जाएगा जय गोविंद मिश्र, ठीक है, जय गोविंद मिश्र। सारे प्रश्न को नोट करते जाइएगा। और एक और जो लिखा गया है लंका कांड, किनके द्वारा? एक और जो लंका कांड लिखा गया है किनके द्वारा? कंचन के द्वारा, ठीक है। दो लंका कांड लिखा गया है, एक कंचन के द्वारा, एक जय गोविंद मिश्र के द्वारा, ठीक है, जय गोविंद मिश्र के द्वारा। नेक्स्ट चलते हैं हम लोग।
पहला, अब देखिए वीर राघव चरित्र किन के द्वारा लिखा गया है? वीर राघव चरित्र, ठीक ना, वीर राघव चरित्र किसके द्वारा लिखा गया है? तो वीर राघव चरित्र जो लिखा गया है आपका गौरी नंदन शर्मा के द्वारा लिखा गया है। किनके द्वारा? गौरी नंदन शर्मा के द्वारा। किनके द्वारा? गौरी नंदन शर्मा के द्वारा यह लिखा गया है, ठीक है। नेक्स्ट चलिए, नेक्स्ट जो खंड काव्य है नल दमयंती, ठीक है, नल दमयंती, नल दमयंती चरित्र, ये किनके द्वारा लिखा गया है? तो ये जो लिखा गया है नल दमयंती चरित्र दीर्घपाल राम देवघरिया, ठीक है, किनके द्वारा? दीर्घपाल राम देवघरिया, दीर्घपाल राम देवघरिया, ठीक है। नेक्स्ट चलिए, नेक्स्ट चलते हैं हम लोग नेक्स्ट खंड काव्य की ओर। भगवान एक पूरब के, देखिए शारदा, माँ शारदा एक भगवान ही है और वो महान भी है, तो भगवान एक, भगवान एक पूरब के, ठीक है, भगवान पूरब के किनके द्वारा लिखा गया है? पूरब के, तो ये किनके? शारदा प्रसाद शर्मा के द्वारा लिखा गया है। किनके द्वारा? शारदा प्रसाद शर्मा के द्वारा लिखा गया है। और एक और है, देखिए तो भगवान, माँ शारदा भगवान भी हैं, माँ शारदे और क्या है, महान भी हैं, तो विप्लवी महान, ठीक है, विप्लवी महान और ये भगवान एक पूरब के। नेक्स्ट जो खंड काव्य है मेवाड़ केसरी, ठीक है, मेवाड़ केसरी, मेवाड़ केसरी किनके द्वारा लिखा गया है? तो ये उपेंद्र पाल नहन के द्वारा लिखा गया है, ठीक है, किनके द्वारा? उपेंद्र पाल नहन के द्वारा। नेक्स्ट जो है लवकुश चरित्र, लवकुश बहुत ही बलशाली थे, ठीक है, तो बलशाली से याद रखिएगा कि बलदेव साहू लिखे हैं। लवकुश जो है, लवकुश चरित्र किनके द्वारा लिखा गया है? चरित्र बलदेव साहू के द्वारा, ठीक है। नेक्स्ट चलिए, अब हम लोग नेक्स्ट यहाँ देखते हैं किसके बारे में, तो कविता साहित्य, कविता किताब साहित्य के बारे में जानते हैं कि कविता साहित्य, ठीक है, कविता किताब साहित्य और साहित्यकार से, ठीक है। तो नेक्स्ट है यहाँ से देखिए प्रफुल्ल कुमार राय के द्वारा दो पुस्तक लिखी गई है, कौन कौन सा? तो रिंग चिंगिया, ठीक है, रिंग चिंगिया, रिंग चिंगिया और सोइंझर किनके द्वारा लिखा गया है? तो ये प्रफुल्ल कुमार राय के द्वारा लिखा गया है, ठीक है ना, प्रफुल्ल, प्रफुल्ल कुमार राय के द्वारा। नेक्स्ट देखिए यहाँ विशेषवर यानी कि सभी आदमी का जो बोली होना चाहिए सत्य और अच्छा बोली होना चाहिए। तो देखिए एकदम विशेषकर एक मनुष्य में, तो विशेषकर से विशेष याद रखिएगा, और सत-, सत्य और बोली से सत्यार्चन, सत्यार्चन, और ये हो गया बोल आपन बोली, बोल आपन बोली, बोल आपन बोली। तो ये दोनों जो है सत्य बोलो, अपने से हमेशा सत्य बोलो, तो ये किनके द्वारा लिखा गया है? तो ये जो लिखा गया है आपका विशेश्वर प्रसाद केसरी के द्वारा लिखा गया है, विशेश्वर प्रसाद केसरी के द्वारा लिखा गया है, ठीक है। नेक्स्ट चलिए हम लोग देखते हैं आचरा केकर द्वारा लिखल गए। तो आचरा बस मंजू एक मेरी बुआ है, नाम है, तो उनका आचरा यानी कि कोई भी औरत का जो है आचरा ही जो होता है, मतलब साड़ी का आचरा, तो आचरा से याद रखिएगा कि मंजू, ठीक है, मंजू ज्योत्सना केसरी, मंजू ज्योत्सना केसरी के द्वारा ये कविता लिखा गया है, ठीक है। सीतक बूंद किसके द्वारा लिखा गया है? ठीक है, तो सीतक बूंद, सीतक बूंद भुवनेश्वर अनुज के द्वारा लिखा गया है। किनके द्वारा? भुवनेश्वर अनुज के द्वारा। नेक्स्ट देखते हैं हम लोग झारखंड दर्पण। कोई कोई स्टूडेंट बोलते हैं कि सर, आ, आ, डिटेल्स डिस्क्रिप्शन दे, तो ये रिवीजन क्लास हो रहा है, ठीक है। डिस्क्रिप्शन का आपका टोटल क्लास करा दिया गया है, ये दरअसल रिवीजन क्लास, और बहुत सारे नए भी मिलेंगे, ठीक है। तो झारखंड, ठीक है, झारखंड दर्पण, तो झारखंड, झारखंड दर्पण, झारखंड दर्पण किन्होंने लिखी है? तो सी डी सिंह के द्वारा यह लिखा गया है। किनके द्वारा? सी डी सिंह के द्वारा। कुछ ओस कुछ अंगूर, यही सारे प्रश्न जो घूमते रहते हैं हमेशा। कुछ ओस, ठीक है, कुछ ओस कुछ अंगूर, कुछ अंगूर, तो ये किनके द्वारा? शिव अवतार चौधरी के द्वारा लिखा गया है। किनके द्वारा? शिव अवतार चौधरी के द्वारा, ठीक ना, शिव अवतार चौधरी के द्वारा। नेक्स्ट चलिए देखते हैं बीता भर ठाव। तो मेरा एक प्रमोद दोस्त है, उसका एकदम बीता छोटा सा है, ठीक है, बीता भैर भैर ठाव, तो प्रमोद कुमार राय के द्वारा यह लिखा गया है, ठीक है। किनके द्वारा? प्रमोद कुमार राय के द्वारा, ठीक ना। नेक्स्ट चलिए, समझू संगी, समझू संगी केकर द्वारा? राम रतन के द्वारा लिखा गया है। समझू, समझू संगी, समझू संगी किनके द्वारा लिखा गया है? तो राम रतन के द्वारा, राम रतन के द्वारा क्या लिखा गया है? समझू संजी संगी। छन दू छन और लोर, मतलब कि एक, एक बच्चा को मैंने डांटा तो वो छन दू छन, जब तक उसको दुलारे तब तक वह रोते रहा, लोर चुआते रहा, यानी कि छन दुई छन, ठीक है, छन दू छन और लोर केकर द्वारा है लिखल? तो जैसे उस बच्चा को हम धन दिए, पैसा दिए ना, तो वो चुप हो गया, ठीक है। तो धन से हो गया धनेंद्र प्रवाही, ठीक है ना, धनेंद्र प्रवाही के द्वारा ये लिखा गया है। चलिए नेक्स्ट चलते हैं। हिम्मत, हिम्मत न हार, हिम्मत न हार कर जो कविता कर लेखक कौन है? कई हिम्मत न हार कर लेखक है वीरेंद्र कुमार महतो, ठीक है, वीरेंद्र कुमार महतो के द्वारा लिखा गया है। नेक्स्ट, नेक्स्ट जो है स्मृतियों, ठीक है, स्मृतियों की कब्र से, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट जो है कब्र से, ठीक है ना, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्लास आपका हो रहा है। और इसके बाद आपका जब नागपुरी लोक साहित्य, उसमें बहुत सारे नया नया चीज़ आपको देखने को मिलेगा, तो वो भी क्लास को देखिएगा अवश्य, ठीक है, है ना। तो ये किनके द्वारा लिखा गया है? तो शिव अवतार चौधरी के द्वारा ही लिखा गया है, ठीक है ना, शिव अवतार चौधरी के द्वारा ही लिखा गया है। नेक्स्ट है, और ये लास्ट कविता साहित्य और साहित्यकार में कविता किताब है आशाता, ठीक है, आशाता, आशाता कर डोंगा, आशाता कर डोंगा, ठीक ना, आशाता कर डोंगा, ये किनके द्वारा लिखा गया है? तो ये पुष्कर महतो कर द्वारा लिखा गया है। कौन? पुष्कर महतो के द्वारा लिखा गया है। किनके द्वारा? पुष्कर महतो के द्वारा। तो दोस्तों यहाँ आपका जो है क्या क्या समाप्त होता है? खंड काव्य, ठीक है, खंड काव्य, महाकाव्य, महाकाव्य, महाकाव्य और एक क्या लास्ट होता है? कविता, साहित्य और साहित्यकार। यानी कि साहित्य और साहित्य से 3 से 4 प्रश्न आते हैं, ठीक है, 2 से 4। तो ये आपको एकदम मार्क्स लाने में और मतलब कि जब नॉर्मलाइज, नॉर्मलाइजेशन होता है तो उस टाइम ये आपको मेरिट लिस्ट में लाने का बहुत कार्य करेगा, ठीक ना। अभी जो हम लोग नेक्स्ट ये में पढ़ने वाले हैं, नेक्स्ट सीरीज में ये हम लोग पढ़ेंगे अबाउट नाटककार, यानी कि मुख्य नाटक और नाटककार, ठीक है।